Welcome guys to our channel time to study line. तो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं भारत के राष्ट्रपतियों के बारे में कुछ ऐसी जानकारी है जो सामान्य व्यक्ति को मालूम होनी चाहिए। तो हम देखेंगे कि 25 जुलाई अगले महीने 25 जुलाई को हमें हमारे देश के पंद्रहवें राष्ट्रपति मिल जाएंगे। रामनाथ कोविंद जी का कार्यकाल 25 जुलाई को पूरा हो जाएगा। तो हम अपने पूर्व राष्ट्रपतियों के बारे में कुछ ऐसी बातें जानेंगे जो हर किसी को जाननी चाहिए। तो अभी हमारे वर्तमान राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद जी। हमारे देश के सबसे पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सबसे लंबे समय तक रहने वाले राष्ट्रपतियों में से एक है। उन्होंने दो कार्यकाल तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था। मतलब उन 1950 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक वो हमारे देश के राष्ट्रपति रहे थे। राजेंद्र प्रसाद बहुत ही प्रतिभाशाली और विद्वान व्यक्ति थे। उनका जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को जीरादेई बिहार के अंदर हुआ था। वो बिहार से थे। सबसे पहले राष्ट्रपति जो हमारे थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, वो बिहार से थे और वह बहुत ज़्यादा अपने देश के लिए समर्पित थे। इतने ज़्यादा कि 26 जनवरी 1950 को जब हमारा संविधान लागू होने वाला था, 26 जनवरी को, उनके एक दिन पहले 25 जनवरी को उनकी बहन भगवती देवी का निधन हो गया था, अर्थात उनकी मृत्यु हो गई थी, तो भी वह गए नहीं थे। दूसरे दिन जब भारत के संविधान की स्थापना हो गई थी उसके बाद ही वह गए थे अपनी बहन के दाह संस्कार के लिए। और उन्नीस सौ बासठ में उन्होंने स्वयं ही अपने राष्ट्रपति पद से अवकाश या इस्तीफा दे दिया था। और वह पहले व्यक्ति थे जिनको राष्ट्रपति हमारा सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा गया था। ये हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की तस्वीर है जो 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक हमारे भारत के राष्ट्रपति रहे थे। इनका कहना था कि जो बात सिद्धांत से में गलत है वह बात व्यवहार में भी सही नहीं हो सकती। उसके बाद हमारे दूसरे राष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण। वैसे बोले तो तीसरे थे, पर राजेंद्र प्रसाद जो हमारे दो टर्म के लिए राष्ट्रपति बने थे, उसके बाद दूसरे महान जो व्यक्ति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण जो हमारे दूसरे राष्ट्रपति बने। और वह राष्ट्रपति बनने से पहले भारत के उपराष्ट्रपति भी दो बार भारत के उपराष्ट्रपति भी बन गए थे। 1952 से 1962 तक डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण हमारे उपराष्ट्रपति थे। उसके बाद वह हमारे राष्ट्रपति बने 1962 से 67 तक। उनका जन्मदिन 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। बतौर उन्होंने शिक्षक के रूप में अपने जीवन के 40 वर्ष दिए थे और वह एक आदर्श शिक्षक भी थे। वह एक महान दार्शनिक, शिक्षाविद और लेखक भी थे।
डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण राष्ट्र उपराष्ट्रपति बनने से पहले 1949 से 1952 तक सोवियत संघ मतलब उस वक्त का जो रूस था, रूस के मॉस्को में वहाँ के राजदूत के पद के रूप में कार्य करते, कर रहे थे, राजपूत, राजदूत के पद के रूप में कार्य कर रहे थे और उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया था भारत और रूस की मित्रता के, मित्रता बनाए रखने के लिए उस टाइम मतलब 1949 से 1952 तक। ये हमारे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण की तस्वीर। उनका मानना था कि किताब पढ़ना हमें एकांत में विचार करने की आदत और सच्ची खुशी देता है। फिर बात करते हैं हमारे देश के तीसरे राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब। जाकिर हुसैन यह हमारे देश के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, मुस्लिम राष्ट्रपति थे जो उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहे थे। वह भारत के पहले राष्ट्रपति थे जिनकी मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान ही हो गई थी। वह सबसे कम उम्र तक भारत के राष्ट्रपति रहे थे। जाकिर हुसैन जी एक तबला वादक थे, संगीतकार, ताल वादक, संगीत निर्माता और फिल्म अभिनेता भी थे। उन वह तबला वादक अल्लाह राखा के सबसे बड़े बेटे थे। उन्हें पद्म विभूषण और भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। उन्हें पद्म विभूषण नाइनटीन फोर्टी फिफ्टी फोर में, 1954 में उन्हें पद्म विभूषण मिला था और भारत रत्न उन्हें 1963 के अंदर मिला था। ये तस्वीर है जाकिर हुसैन जी की तबला के साथ में। भारत के अंदर अभी तक पंद्रह चौदह पूर्णकालीन राष्ट्रपति हुई है, पंद्रहवें अभी रामनाथ कोविंद जी का टर्म चालू ही है, इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है चौदह पूर्णकालीन हो गए। जब पन, रामनाथ कोविंद जी का टर्म पूरा हो जाएगा तो वो यहाँ पे पंद्रह आ जाएगा। तो इन चौदह पूर्णकालीन राष्ट्रपतियों के अंदर तीन अंतरिम राष्ट्रपति मतलब तीन कार्यवाहक राष्ट्रपति भी हुए थे। मतलब हमारे जो उस वक्त जो वर्तमान राष्ट्रपति थे उनकी मृत्यु हो जाने के बाद उसी टाइम सडनली राष्ट्रपति चुनाव नहीं हो पाए थे, तो कार्यवाहक राष्ट्रपति चुनना पड़ता है। तो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में वेक्टर वीवी गिरी, मोहम्मद हिदायतुल्लाह और बसपा दान पप्पा जती को भी चुना गया था। डॉक्टर वाहगिरी वेक्टर गिरी ये हमारे पहले जो थे अंतरिम राष्ट्रपति के रूप में चुने गए थे। बी डी जत्ती इनका पूरा नाम है बसपा दानपा जत्ती, ये भारत के उपराष्ट्रपति भी थे। पहले उपराष्ट्रपति थे, फिर बाद में वो कार्यवाहक राष्ट्रपति, फिर पूर्ण रूप से राष्ट्रपति भी बन गए थे। इनका कार्यकाल, ये राष्ट्रपति बने थे पूर्ण रूप से जब 1974 से 1969 तक, ये पाँच सालों तक राष्ट्रपति भी रहे थे और यह कार्यवाहक राष्ट्रपति तो रह ही चुके हैं। ये इनकी तस्वीर है जनवरी 1977 से 25 जुलाई 1977 तक रहे थे। इतने कम समय के लिए राष्ट्रवाहक कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे। फिर उसके बाद वो राष्ट्रपति तो उन्नीस सौ चौहत्तर के अंदर, उन्नीस सौ चौहत्तर से 1979 तक तो पूर्णकालीन राष्ट्रपति थे ही। मोहम्मद हिदायतुल्लाह ये भी कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर चुके हैं। ये पहले मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश थे।
और ये दो बार भारत के कार्यवाहक राष्ट्रपति बन चुके हैं और यह उपराष्ट्रपति भी भारत के बन चुके, छठे उपराष्ट्रपति भी बन चुके हैं भारत के, वो भी पूर्णकालीन। 1979 से 1984 तक ये पूर्णकालीन छठे उपराष्ट्रपति भी बन चुके हैं। ये मोहम्मद हिदायतुल्लाह है जो पहले मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश थे। हम बात करते हैं देश के सबसे कम देश के सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति डॉक्टर संजीवन रेड्डी के बारे में। वह वह आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री भी थे। इनका कार्यकाल 25 जुलाई 1977 से 25 जुलाई 1982 के दरमियान रहा था। ये भारत के छठे और सबसे युवा राष्ट्रपति थे और ये सबसे युवा मतलब कि पैंसठ वर्ष की उम्र में भारत के राष्ट्रपति बन गए थे। और इन्होंने मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री थे जो हमारे मोरारजी देसाई हमारे प्रधानमंत्री चरण सिंह और इंदिरा गांधी, इन तीनों प्रधानमंत्रियों के साथ में काम किया है। मोरारजी देसाई, चरण सिंह और इंदिरा गांधी तीनों के साथ में काम किया है और इन्हें निर्विरोध निर्विरोध चुना गया था और सभी राजनीतिक दलों ने इनके नाम पर मुहर लगाई थी। फिर हम बात करते हैं ज्ञानी जैन, जैल सिंह। ज्ञानी जैल सिंह यह भारत के पहले सिख राष्ट्रपति थे। भारत के पहले यह सिख राष्ट्रपति थे और भारत के सातवें राष्ट्रपति भी थे। इनका का, इन्होंने अपने कार्यकाल के दरमियान ऑपरेशन ब्लू स्टार, सिख विरोधी दंगा गांधी की मृत्यु, यह सब इनके कार्यकाल में ही हुई थी। इनकी मृत्यु 25 दिसंबर 1994 को कार एक्सीडेंट के दरमियान हो गई थी और इनकी मृत्यु 25 दिसंबर की हुई थी और हमारे एक प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी, उनका जन्मदिन हम 25 दिसंबर को मनाते हैं। उनका जन्म हुआ था 25 दिसंबर 1924 को हुआ था। ज्ञानी जैल सिंह का जो राष्ट्रपति का कार्यकाल था 1982 से 1987 तक रहा था। फिर हम बात करते हैं कोचेरेली रमन नारायण, जो कि हमारे देश के पहले दलित राष्ट्रपति थे और हमारे देश के दसवें राष्ट्रपति भी थे। यह सबसे उम्र दराज राष्ट्रपति थे। अगर एग्जाम में पूछा जाए सबसे कम उम्र के नीलम संजीवन रेड्डी और सबसे ज़्यादा उम्र के थे जो कोचेरल रमन नारायण मतलब के आर नारायण थे। यह देश के पहले दलित राष्ट्रपति भी थे। इनका निधन निमोनिया के कारण निमोनिया के कारण हो गया था और टोलेटो विश्वविद्यालय जो कि अमेरिका में, उन्होंने इनको doctor of rice science, doctor of science की उपाधि दी थी। टोलेटो विश्वविद्यालय जो कि अमेरिका में उन्होंने डॉक्टर ऑफ साइंस की उपाधि दी थी और ऑस्ट्रेलिया के जो यूनिवर्सिटी थी उन्होंने डॉक्टर ऑफ लॉज की उपाधि दी थी। इनका कार्यकाल 1997 से 2002 तक चला था। उसके बाद हम बात करते हैं हमारे जो सबसे प्यारे राष्ट्रपति, बच्चों के सबसे प्यारे राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम हमारे देश के पहले वैज्ञानिक राष्ट्रपति थे।
उन्हें पीपल्स प्रेसिडेंट कहा जाता था, मतलब जनता के द्वारा चुना गया प्रेसिडेंट। उन्हें 1997 उन्नीस में भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। एपीजे अब्दुल कलाम इनका पूरा नाम था। एपीजे का फुल फॉर्म होता है अब्दुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, अब्दुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, जो कि मिसाइल मैन और जनता के राष्ट्रपति के नाम से भी जाने जाते हैं। यह भारतीय गणतंत्र के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे। ग्यारहवें राष्ट्रपति थे। 2002 से 2007 तक इनका जो राष्ट्रपति काल चला चला था। उनकी मृत्यु मेघालय के शिलोंग के अंदर हुई थी और कार्डियक अरेस्ट बोलते हैं, दिल के दौरे से हुई थी। शिलोंग के अंदर हुई थी जब वह आईआईएम के अंदर लेक्चर दे रहे थे, उस वक्त हम उनकी मृत्यु दिल के दौरे से हो गई थी। उसके बाद हम बात करते हैं हमारे देश की पहली महिला रा, राष्ट्रपति जो कि प्रतिभा पाटिल थी, श्रीमती प्रतिभा पाटिल थी, जो कि भारत देश की बारहवीं राष्ट्रपति भी थी। यह अपने कॉलेज के दिनों में बहुत ही ज़्यादा सुंदर हुआ करती थी, इसलिए उनको कॉलेज क्वीन भी कहा जाता था। इनको मेक्सिको का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार 2019 के अंदर मेक्सिको का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भी मिला था। यह पुरस्कार पाने वाले यह दूसरे राष्ट्रपति थे। पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राधाकृष्ण थे, जिन्हें यह पुरस्कार मिला था। और जैसे हमारे भारत देश का राष्ट्र पुरस्कार भारत रत्न है, उसी प्रकार मेक्सिको का सर्वोच्च पुरस्कार ओर्डेन मेक्सिकोना डेल एग्वेला एजेटे का है। <clears throat> श्रीमती प्रतिभा पाटिल का कार्यकाल 2007 से 2012 के दरमियान था। उसके बाद हम बात करते हैं वागिरी वेक्टर वीवी गिरी, वागिरी वेक्टर गिरी, जिनको हम शॉर्ट में डॉक्टर वीवी गिरी भी बोलते हैं। यह हमारे राष्ट्र भारत राज देश के चौथे राष्ट्रपति थे और तीसरे उपराष्ट्रपति भी थे। इनको 1975 के उन्हें 1975 के अंदर भारत का सर्वोच्च पुरस्कार भारत रत्न दिया गया था। भारत के राष्ट्रपति हमने ये वीडियो के अंदर जो कुछ भी देखा उसको शॉर्ट के अंदर देख लेते हैं एक बार। भारत के राष्ट्रपति सबसे पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि सबसे लंबे समय तक 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक रहे थे। यह बिहार के राष्ट्र बिहार के थे, बिहार में इनका जन्म हुआ था और इनको सबसे पहले भारत रत्न मिला था। उसके बाद दूसरे राष्ट्रपति हमारे बने थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण, जो कि हमारे दो दो टर्म के लिए उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं और राष्ट्रपति टर्म इनका उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ है और उपराष्ट्रपति के रूप में ये उन्नीस सौ बावन से बासठ तक रहे थे। फिर तीसरे आते हैं हमारे जाकिर हुसैन जी। जाकिर हुसैन जी हमारे पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे, मुस्लिम राष्ट्रपति थे। फिर वीवी गिरी, वहागिरी, वेक्टर गिरी, जो कि हमारे देश के चौथे राष्ट्रपति और तीसरे उपराष्ट्रपति थे। फखरुद्दीन अली अहमद, फखरुद्दीन अली अहमद ये हमारे देश के दूसरे मुस्लिम राष्ट्रपति थे। इनकी मृत्यु भी इनके कार्यकाल के दरमियान ही हो गई थी। फिर नीलम संजीवन रेड्डी, इसके बारे में तो हम जानते ही है कि ये सबसे जो थे सबसे कम उम्र के अंदर राष्ट्रपति बनने वाले व्यक्ति थे। ज्ञानी जैल सिंह जो सबसे पहले सिख राष्ट्रपति थे।
सिख राष्ट्रपति थे सबसे पहले। रामास्वामी वेंकटरमन रामास्वामी वेंकटरमन हमारे देश के आठवें राष्ट्रपति थे। इन्होंने सर्वा, सबसे ज़्यादा जो प्रधानमंत्री थे, सबसे ज़्यादा प्रधानमंत्रियों को शपथ दिलाने का कार्य किया था। सबसे ज़्यादा राष्ट्रपतियों को शपथ दिलाई थी। शंकर दयाल शर्मा, शंकर दयाल शर्मा यह हमारे देश के नौवें राष्ट्रपति थे और इनका कार्यकाल कार्यकाल 1992 से 97 तक रहा था और ये हमारे देश के उपराष्ट्रपति भी रह सकते, रह रह चुके हैं। उन्नीस सौ सत्तासी से 92 तक मतलब ये टर्म के पहले राष्ट्रपति रहे थे, उससे पाँच साल पहले ये उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं। के आर नारायण के आर नारायण यह हमारे देश के पहले दलित राष्ट्रपति रह चुके हैं। इनका राष्ट्रपति कार्यकाल उन्नीस से 2002 तक रहा है। उसके बाद हमारे देश के सबसे प्यारे और चिल्ड्रन प्रेसिडेंट कहे जाने वाले doctor A P J Abdul Kalam पहले वैज्ञानिक राष्ट्रपति थे। इनका कार्यकाल 2002 से 2007 तक का रहा है। उसके बाद हमारे देश की पहली महिला राष्ट्रपति डॉक्टर श्रीमती प्रतिभा पाटिल है। उसके बाद हमारे देश के बारहवें राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, या प्रणब मुखर्जी को 2019 के अंदर भारत रत्न पुरस्कार से नवाजा गया था और 2020 के अंदर इनकी मृत्यु हो चुकी है। और रामनाथ कोविंद जो कि हमारे वर्तमान राष्ट्रपति है, जो कि 25 जुलाई 2022 को अपने पद से हट जाएंगे और नए राष्ट्रपति मिल जाएंगे। ये हमारे देश के दूसरे दलित राष्ट्रपति है Ramnath Kovind ji. Thank you for watching. ऐसे ही शानदार वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को करो लाइक और सब्सक्राइब।